स्वागत है आपका Yojna gyan4u में और हमारी तरफ से आप सभी को साल 2024 के नए साल की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आप सभी का यह साल खुशियों वाला बीते और सबको तरक्की मिले। जो भी जो भी आप चाहते हैं वो सभी आपकी जो ख्वाहिशें हैं वो पूरी हों। तो आइए चलते हैं, वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो आज नए साल की शुरुआत हो चुकी है और उसके साथ ही आज से कई बड़े बदलाव भी हो गए हैं, यानी कि 1 जनवरी से आपको कई बड़े बदलावों का सामना भी करना पड़ेगा। नए साल 2024 में कई बदलाव देखने को मिलेंगे। इन बदलावों का आम आदमी की जेब पर सीधा असर भी पड़ेगा। पूरी जानकारी जानते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे इस चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ में बेल आइकन की घंटी दबाएं ताकि आपको आने वाली वीडियोस की जानकारी तुरंत मिल सके। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। सबसे पहला है आईटीआर दाखिल ना करने पर जुर्माना, यानी कि अगर आपने इनकम टैक्स दाखिल नहीं किया है तो उसका आपको जुर्माना भरना पड़ेगा। वित्तीय वर्ष 2022-23 के लिए जुर्माने के साथ आयकर रिटर्न दाखिल करने की अंतिम तिथि 31 दिसंबर 2023 थी, जो अब समाप्त हो चुकी है। आयकर अधिनियम की धारा दो सौ चौंतीस एफ के तहत जो व्यक्ति इस तिथि से पहले रिटर्न दाखिल नहीं करेगा उसके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। देर से आईटीआर फाइल करने वालों पर पाँच हजार रुपये का जुर्माना लगेगा। दूसरा है बैंक लॉकर कॉन्ट्रैक्ट पर हस्ताक्षर अनिवार्य है। इसके साथ ही आरबीआई के अनुसार संशोधित बैंक लॉकर समझौते पर हस्ताक्षर करने की समय सीमा 31 दिसंबर 2023 समाप्त हो चुकी है। आपने अगर यह काम नहीं किया है तो आपका लॉकर फ्रीज कर दिया जाएगा। तीसरा है small saving scheme interest rate. सरकार ने 1 जनवरी से वित्त वर्ष 2023-24 की चौथी तिमाही के लिए दो स्मॉल सेविंग स्कीम्स पर ब्याज दरों में इजाफा किया है। इन योजनाओं में सुकन्या समृद्धि योजना और 3 वर्षीय पोस्ट ऑफिस टाइम डिपॉजिट शामिल हैं। सुकन्या समृद्धि योजना पर मिलने वाली ब्याज दरों में 0.20 फीसदी का इजाफा किया गया है। इस योजना में निवेश करने पर अब सालाना 8% के ब्याज की बजाय 8.20% ब्याज दिया जाएगा। वहीं 3 साल के टाइम डिपॉजिट दरों में 0.10% की बढ़ोतरी की गई है। अब इस पर सालाना 7.10% ब्याज दिया जाएगा। बता दें कि सुकन्या समृद्धि योजना को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 22 जनवरी 2015 को बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान के एक भाग के रूप में शुरू किया था। इस योजना के तहत एक परिवार दो बच्चियों के अकाउंट खुलवा सकते हैं। बेटी की उम्र 10 साल से कम होनी चाहिए। इसमें न्यूनतम जमा राशि 250 रुपये प्रति वर्ष और अधिकतम निवेश 1.5 लाख रुपए प्रति वर्ष है।
ये लगातार छठी तिमाही है जब इन स्कीम्स की ब्याज दरों में बढ़ोतरी हुई है। वित्त मंत्रालय ने स्मॉल सेविंग स्कीम्स यानी छोटी बचत योजनाओं की ब्याज दरें लगातार नौ तिमाहियों तक नहीं बदली थी। सरकार ने अक्टूबर दिसंबर 2022 से ब्याज की दर बढ़ानी शुरू की है। किसान भाइयों की बात करें तो किसान भाइयों के लिए भी यह नया वर्ष काफ़ी अहम हो सकता है। इस साल कई बड़े फैसले लिए जा सकते हैं, जिनका उद्देश्य किसानों की आर्थिक स्थिति को मजबूत करना है। नया साल शुरू हो चुका है। पिछले सालों में कृषि के क्षेत्र में कई बड़े फैसले लिए गए, लेकिन साल 2024 भी किसानों के नज़रिए से बेहद अहम होने वाला है। सरकार की तरफ से किसान भाइयों के लिए नई स्कीम शुरू हो सकती है। साथ ही पहले से चल रही योजनाओं को कैसे और बेहतर किया जाए, इस पर भी काम हो सकता है। अगर हम प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना की बात करें तो इस योजना के जरिए किसान भाइयों को हर साल छः हजार रुपये की धनराशि प्रदान की जाती थी, जिसे इस वर्ष बढ़ाया जा सकता है। रिपोर्ट्स के अनुसार इस राशि को बढ़ाकर नौ हजार रुपये तक किया जा सकता है। बता दें कि पीएम किसान योजना सरकार की सबसे बड़ी योजनाओं में से एक है। ये योजना दुनिया भर की सबसे बड़ी डीबीटी स्कीम है। पीएम किसान योजना के जरिए किसान भाइयों को तीन किश्तों में रुपए ट्रांसफर किए जाते हैं। ये किश्त करीब चार माह के अंतराल के बाद ट्रांसफर की जाती हैं। आपको जैसे पता ही है कि एआई का बढ़ रहा है क्रेज, तो इसकी बात की जाए तो ये साल किसानों के लिए काफ़ी खास हो सकता है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की तेजी से बढ़ते कदम भी इस फील्ड के लिए काफ़ी अहम साबित हो सकते हैं। सरकार की तरफ से उठाए जा रहे कदमों से किसानों की आय में सुधार होगा और उनकी आर्थिक स्थिति मजबूत होगी। अगला है एलपीजी सिलेंडर के बारे में बात करें तो एलपीजी सिलेंडर के बदलेंगे दाम। हर महीने की तरह नए साल के पहले महीने की पहली तारीख यानी एक जनवरी को देश के लोगों की निगाहें भी एलपीजी प्राइस में होने वाले बदलाव पर टिकी हैं। दरअसल रसोई गैस की कीमतों में होने वाले चेंज का सीधा असर आम आदमी की जेब पर पड़ता है। बीते दिनों सरकार ने 19 किलोग्राम वाले कमर्शियल गैस सिलेंडर की कीमतों में राहत दी थी। हालांकि रसोई में इस्तेमाल होने वाले एलपीजी सिलेंडर के दाम में लंबे समय से बदलाव नहीं हुआ है। ऐसे में लोगों को उम्मीद है कि इसकी कीमतों में नए साल पर राहत मिल सकती है। फिलहाल 14 किलोग्राम वाले सिलेंडर की देश में प्रमुख महानगरों में कीमतों की गौर करें तो राजधानी दिल्ली में ये बिना सब्सिडी वाला सिलेंडर नौ सौ तीन रुपये, कोलकाता में नौ सौ उनतीस रुपये और मुंबई में नौ सौ दो रुपये पचास पैसे हैं और चेन्नई में नौ सौ अट्ठारह रुपये पचास पैसे में मिल रहा है। अगली बात करें तो यूपीआई यूज़र ध्यान दें, एक जनवरी की तारीख यूपीआई पेमेंट करने वाले यूज़र के लिए भी खास है। दरअसल National Payment Corporation of India ने पेटीएम, गूगल पे, फ़ोन पे जैसे ऑनलाइन पेमेंट ऐप की ऐसी यूपीआई आईडी को बंद करने का फैसला लिया है जिनका इस्तेमाल पिछले एक साल या इससे ज़्यादा समय में नहीं हो रहा है, उन्हें बंद कर दिया जाएगा। अगर आपका भी कोई ऐसा यूपीआई आईडी है तो उसे तुरंत ट्रांजैक्शन कर लेनी चाहिए।
अगला है नई सिम कार्ड लेने के लिए 1 जनवरी 2024 से टेलीकॉम डिपार्टमेंट 1 जनवरी से सिम कार्ड के लिए कागज आधारित केवाईसी प्रोसेस को ख़त्म करने जा रहा है। इसका मतलब नया सिम कार्ड खरीदने के लिए कागजी फार्म भरने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ eKYC ही करवा सकते हैं। गाड़ी खरीदना महंगा हो जाएगा। नए साल में नई गाड़ी खरीदना आपको महंगा हो जाएगा। हुंडई, मर्सिडीज जैसी ऑटोमोबाइल कंपनियों ने 1 जनवरी के गाड़ियों की कीमत में बढ़ोतरी का ऐलान किया है। ऑडी 1 जनवरी 2024 से भारत में अपनी गाड़ियों की कीमतों में दो फीसदी की बढ़ोतरी करने की घोषणा कर दी है। नेक्स्ट है आधार के लिए शुल्क। वहीं आधार में ऑनलाइन अपडेशन के लिए 31 दिसंबर तक फ्री सुविधा दी गई है। 1 जनवरी 2024 से आधार अपडेट करने के लिए आपको पचास रुपये का शुल्क देना होगा। 7th pay commission के बारे में बात करें तो इसके लिए भी नई न्यूज़ आई है कि केंद्रीय कर्मचारियों के लिए ज़बरदस्त खुशखबरी आ गई है। कर्मचारियों को न्यू ईयर गिफ्ट मिल गया है। महंगाई भत्ते में ज़बरदस्त इजाफा हुआ है। ये कंफर्म हो गया है कि कर्मचारियों को 1 जनवरी 2024 से 50 फीसदी महंगाई भत्ता मिलेगा। नवंबर एआईसीपीआई इंडेक्स के आंकड़ों से साफ हो गया है। हालांकि अभी दिसंबर का नंबर आना बाकी है। अगर इंडेक्स में अच्छा उछाल रहता है तो महंगाई भत्ता इक्यावन फीसदी भी हो सकता है, लेकिन अभी तक पचास फीसदी कंफर्म हो चुका है। इसमें चार फीसदी का इजाफा होना तय है। आशा करते हैं जानकारी आपके लिए फ़ायदेमंद होगी और ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर करें। अगर आपके मन में कोई सवाल या सुझाव है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। आगे की आने वाली वीडियो का इंतजार करिए। तब तक के लिए धन्यवाद।